नमस्कार, public times monthly hit news में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ हूं मैं भावना। जुलाई महीने में न्यूज की दुनिया में अपने जिले से हर रोज खबरों से आप रूबरू होते रहे हैं। जुलाई महीने की कुछ ऐसी ही खबरें जो PUBLIC_TIMES HIT NEWS के तौर पर आप तक लेकर आया है। आइए फिर एक बार नजर डालते हैं PASCHIM BARDHAMAN जिले के जुलाई महीने में सुर्खियों में रही छह हिट न्यूज पर। तीन जुलाई को आसनसोल शिल्पांचल के जामुड़िया थाना अंचल के रहने वाले कृष्णा बाद्यकर ने पारिवारिक विवाद के कारण पहले अपनी पत्नी की हथौड़े से प्रहार कर हत्या की, फिर बाद में थाने में जाकर आत्मसमर्पण कर दिया था। 16 जुलाई को आसनसोल दुर्गापुर शिल्पांचल में चर्चित कोयला व्यवसायी राजू झा हत्याकांड में पूर्व बर्धमान जिला पुलिस की सीट ने दायर किया था चार्जशीट। 106 दिनों के बाद सीट ने अदालत में दायर किया था चार्जशीट। 22 जुलाई को दुर्गापुर शिल्पांचल स्थित नशा मुक्ति केंद्र में एक युवक की मौत हो गई थी। परिजनों ने नशा मुक्ति केंद्र प्रबंधन पर यह आरोप लगाया था कि एक तो नशा मुक्ति केंद्र में सही तरीके से भोजन नहीं दिया जाता है और दूसरा युवक सुमित दास के साथ मारपीट की गई, जिससे उसकी मौत हो गई। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। आसनसोल शहर के भांगापाचिल जन बहुल इलाके में अवस्थित स्पेंसर्स के डिपार्टमेंटल स्टोर के गोडाउन में लगी भयावह आग पर काबू पाने के लिए दमकल कर्मियों को आठ घंटे भारी मशक्कत करनी पड़ी थी। आठ घंटे के बाद पाया गया था आग पर काबू। आग की घटना से आसपास के लोगों में आतंक का माहौल कायम हो चुका था। हालांकि आग कैसे लगी थी इसका सटीक खुलासा नहीं हो पाया है। आसनसोल शिल्पांचल में 25 जुलाई की रात हुई सड़क दुर्घटना में बाइक सवार तीन युवकों की मौत हो गई थी। बताया जाता है कि आसनसोल के जुबली मोड़ पर एक बाइक पर सवार होकर तीन युवक अपने घर लौट रहे थे, तभी बाइक अनियंत्रित होकर गिर गई और सामने से आ रही ट्रक ने इन्हें कुचल दिया था। 29 जुलाई की रात जामुड़िया के बोरिंग डांगा के रहने वाले बारहवीं कक्षा के छात्र आनंद केसरी की हत्या कर दी गई थी एवं शव को झाड़ियों में फेंक दिया गया था। पुलिस मामले की गंभीरता से छानबीन कर रही है। इस मामले में पुलिस ने दो दोस्तों को गिरफ्तार किया है। वर्ष 2023 में जुलाई महीने में PUBLIC_TIMES NEWS चैनल के फेसबुक पेज पर वायरल हुई खबरों की तालिका पर भी नजर डाल लेते हैं। इन खबरों को लोगों ने एक लाख से अधिक व्यूज के साथ लाइक, कमेंट और शेयर भी किया है। पहली खबर, आसनसोल शहर के जीटी रोड पर एक घंटे में चार मोबाइल फोन छिनतई की घटना सामने आई थी। आसनसोल दक्षिण थाना क्षेत्र के आश्रम मोड़ और आसनसोल बाजार के बीच एक घंटे के भीतर चार मोबाइल फोन लूट की घटनाएं घटी थी और पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई थी। पुलिस ने इस मामले में एक आरोपी को भी गिरफ्तार किया था।
दूसरी खबर आसनसोल दक्षिण विधानसभा केंद्र की विधायक अग्निमित्रा पाल ने कृष्णा प्रसाद की वायरल हुई तस्वीर पर अपनी प्रतिक्रिया दी थी। उन्होंने कहा था कि वर्ष 2021 के बाद से ही कृष्णा प्रसाद को बीजेपी के लिए सक्रिय नहीं देखा गया है। दरअसल बर्नपुर के चर्चित व्यवसायी सैयद इम्तियाज आलम के पिता के हत्या के आरोपियों के साथ कृष्णा प्रसाद की तस्वीर वायरल हुई थी। तीसरी खबर रानीगंज रेलवे स्टेशन की है, जहां चलती ट्रेन पर चढ़ने की कोशिश करना युवक के लिए जानलेवा साबित हुआ। चलती ट्रेन में चढ़ते वक्त युवक का पैर फिसलने से वह ट्रेन के नीचे आ गया, जिससे उसकी मौत हो गई। अब चौथी और आखिरी वायरल हुई खबर दुर्गापुर की है, जहां दुर्गापुर स्टील प्लांट के सीएचआरडी में चोरी के इरादे से घुसे युवक की जान पर बनाई। दरअसल चोरी कर वापस निकलने के दौरान युवक की गर्दन स्टोर के गेट के बीच फंस गई थी और लगभग आठ घंटे के बाद उस युवक का सीआईएसएफ द्वारा रेस्क्यू किया गया था। अभी तक आप देख रहे थे जुलाई महीने की HIT NEWS. और भी ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए public times, your voice our mission. नमस्कार।
शिल्पांचल की हर छोटी बड़ी खबर कभी भी कहीं भी देखने के लिए हमारे PUBLIC TIMES NEWS चैनल को यूट्यूब पर करें सब्सक्राइब।